Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. और आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 3rd year में है, उन BA 3rd year वालों के लिए हम Political Science का हम सेकंड paper लेके आए हैं, जिसमें हम भारतीय, जिसको जो paper का नाम हो जाएगा भारतीय राजनीति विचार। इस paper में हम ये देखेंगे कि जो आपका 2022 में paper होने वाला है, तो 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करूंगा इस वीडियो में। आप लास्ट तक वीडियो बने रहिए। जो जो मैं क्वेश्चन आपको बता रहा हूं, इन क्वेश्चनों के अलावा कुछ और मत पढ़ना। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई भी नहीं है। ये यूपी की ऑल यूनिवर्सिटी के लिए और बिहार की और उत्तराखंड और एमपी यूनिवर्सिटी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहां से बाहर कुछ नहीं बनने वाला। आपके सिलेबस सब्जेक्ट में जो जो क्वेश्चन मिल रहा है, आपके पास गैस पेपर होगा, नोट्स होगा, सीरीज वगैरह मार्केट से आपने ले ली होगी, उस पर आपको टिक लगा लेना है, बाकी कुछ और मत देखना। इसके अलावा कुछ और पढ़ने की जरूरत है ही नहीं, मैं आपसे बोल रहा हूँ, कुछ और पढ़ने की जरूरत है ही नहीं। जो आपको बता रहा हूं बस उतना आपको पढ़ना है, बाकी कुछ एक्स्ट्रा मत देखना, मत देखना, बस ये ध्यान रखो। अब यहां देखो क्या क्या बोल रहा हूं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि मनु के जो मनु था वो मनु के प्रमुख राजनीतिक विचारों की व्याख्या करना है। मतलब आपसे इस तरीके से पूछेगा कि मनु के प्रमुख राजनीतिक विचार कौन कौन से थे, ठीक है। ये आपसे पूछेगा मनु के राज्य के जो संपादक सिद्धांत है उसकी व्याख्या करो। आप इस तरीके क्वेश्चन पर टिक लगाइएगा। दूसरा एक मनु के आपसे पूछता है, मनु से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा। एक पूछेगा भीष्म, तो भीष्म के राजनीतिक विचारों के बारे में पूछ लेगा या फिर मनु के राजनीतिक विचारों के बारे में पूछेगा, पूछेगा जरूर। मोस्ट important question है ये, ये क्वेश्चन आप टिक लगा लेंगे। इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना, मैं आपसे बोल रहा हूं। उसके बाद में आता है कि अर्थशास्त्र में वृत्त, ठीक है, कौटिल्य के प्रमुख राजनीतिक विचार क्या है। यह आपसे पूछेगा कि कौटिल्य के राजनीतिक विचार के बारे में, भीष्म के या फिर मनु के राजनीतिक विचारों के बारे में आपसे पूछता है। यहां से क्वेश्चन 100% बनेगा, वो भी लॉन्ग में, ठीक है, याद रखना। यह आपसे पूछ लेगा, इस तरीके से पूछेगा, कौटिल्य अर्थशास्त्र के अनुसार राजा के कर्तव्य और उनकी शक्ति का उल्लेख कीजिए। मतलब जो कौटिल्य, कौटिल्य थे उनके अनुसार राजा के कर्तव्य क्या होते हैं, उनकी शक्तियां कौन कौन सी होती हैं, <coughs> उनके बाद में आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। उसके बाद में क्या बनता है, कौटिल्य। कौटिल्य के जो कह सकते हैं संपादक जो सिद्धांत है उसकी आलोचनात्मक परीक्षण किस प्रकार से होगा और उनके प्रमुख राजनीतिक विचार। मैंने देखो प्रमुख राजनीतिक विचार यहाँ बोल रहे हैं कौटिल्य के प्रमुख राजनीतिक विचार, तो यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, ऊपर आपको बता दिए। उसके बाद में है कौटिल्य मंडल सिद्धांत क्या होता है, कौटिल्य के जो मॉडल सिद्धांत है उस मॉडल सिद्धांत के बारे में, और मनु और कौटिल्य की तुलना क्या रही है, उनके विचार सिद्धांतों के बारे में, मतलब विचारों के बारे में क्या जो राजनीतिक विचार दिए थे, मनु ने राजनीतिक विचार दिए थे और कौटिल्य के राजनीतिक विचार थे, उन दोनों विचारों में तुलना क्या है, उन दोनों विचार को बताना है। उसके बाद में आता है शुक्र। शुक्र के राजनीतिक विचार के बारे में आपको लिखना है, उल्लेख कर देना कि शुक्र के राजनीतिक विचार क्या थे।
उसके बाद में है राजा राजा देखो राजा राम मोहन राय, ठीक है, राजनीति और सामाजिक विचार क्या है, तो राजा राम मोहन राय के राजनीतिक विचार और सामाजिक विचार क्या है उनके बारे में याद करेंगे। और महादेव गोस्वामी कह सकते हैं गोविंद, सॉरी महादेव महादेव गोविंद जो कह सकते हैं रना रनाडे थे, उनके सामाजिक विचारों की उल्लेख करना है और राजनीतिक विचारों का उल्लेख याद कर लेना है, ठीक है, इन दोनों को याद करेंगे। उसके बाद में है गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक विचारों की समीक्षा कीजिए, मोस्ट important question है, मोस्ट इंपोर्टेंट है गोखले वाला। और लाल कह सकते हैं बाल गंगाधर तिलक जो है उनकी राजनीति में क्रांतिकारी थे, उनका स्पष्ट करना है कौन कौन से क्रांतिकारी थे, मतलब कि जो राम राम गंगाधर तिलक थे वो राजनीति में क्रांतिकारी थे, स्पष्ट करो। आपसे पूछेगा स्पष्ट करो क्रा, क्रांतिकारी थे, या फिर आपसे पूछेगा कि अरविंद घोष के राष्ट्रवाद की संकल्पना, मोस्ट इंपोर्टेंट है कि अरविंद घोष थे उनकी राष्ट्रवाद की संकल्पना वर्णन करो या निबंध लिखो। आपसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछेगा, टिक लगा लो, टिक लगा लो सभी लोग अपने बुक नोट्स गेस पेपर में। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपोर्टेंट है, देखो कौन कौन सा क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को याद करेंगे कि स्वामी विवेकानंद के सामाजिक और राजनीतिक विचारों का वर्णन करो, मोस्ट इंपोर्टेंट है सामाजिक और राजनीतिक, किसके, स्वामी विवेकानंद के, मोस्ट इंपोर्टेंट है मोस्ट। उसके बाद में है आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन के विकास में पुनर्जागरण के महत्व, उनका मूल्यांकन करना है, मोस्ट important question है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप पर टिक लगा लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो महात्मा गांधी के, ठीक है, राजनीतिक विचार क्या है, महात्मा गांधी के राजनीतिक विचारों को याद कर लेना है। और गांधीवाद क्या होता है, समाजवाद में तुलना, गांधीवाद में तुलना और समाजवाद में तुलना पूछ लेता है, गांधीवाद और समाजवाद में तुलना मोस्ट इंपोर्टेंट है। जवाहरलाल नेहरू के अंतरराष्ट्रीयवाद क्या है और उनकी युद्ध शांति और उनके विचारों के बारे में आपको बताना है। एक थे आपको बताया M N Roy, M N Roy most important है। एम एन राय के राजनीतिक योगदान क्या रहा है, उस योगदान के बारे में आपको याद कर लेना है। मनुस्मृति क्या होती है, मनुस्मृति पे आपसे टिप्पणी पूछेगा। राज की उत्पत्ति के विषय में मनु के विचार क्या थे, जो राज की उत्पत्ति हुई थी उस विषय में मनु के क्या विचार थे, उस विचार के बारे में आपको याद करना है। उसके बाद में आता है कि मनु के राजाओं के कौन से आवश्यक गुण और कार्य हैं, जो मनु के राजा थे, मनु के द्वारा जो राजा के क्या आवश्यक और कार्य थे मैंने ऊपर बता रखा है, इसको देखना ऊपर आप याद कर सकते हैं मनु के बारे में। और मनु के मंडल सिद्धांत को स्पष्ट करो, ये भी मैंने आपको ऊपर बता दिया है, इसको याद करने की जरूरत नहीं है। शुक्र के अंतर्गत संबंध में आपको बता देना है, शुक्र के अंतर्गत संबंध क्या है। भारतीय देखो भारतीय जो जन आ, कह सकते हैं पुनर्जागरण में जो ब्राह्म समाज है उसका क्या महत्व है, ब्राह्म समाज का क्या महत्व है, आपसे पूछा गया है कि जो भारतीय पुनर्जागरण है उसमें ब्राह्म समाज का क्या महत्व है, उस महत्व के बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाना है, राजा राम मोहन राय के प्रेस की स्वतंत्रता संबंधी विचार क्या है, मतलब प्रेस की जो स्वतंत्रता आर्टिकल नंबर 19 में दे रखी है, आपको उसके बारे में आपको बताना है, एक्सप्लेन करना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में है देखो गोपाल कृष्ण गोखले की स्वतंत्रता संकल्पना के बारे में आपको याद कर लेना है, कॉन्सेप्ट के बारे में। और उसके बाद में बाल गंगाधर तिलक की जो अशांति थी, अशांति के जनक थे, मतलब क्या कह सकते हैं, अशांति के जनक। राम देखो बाल गंगाधर तिलक को अशांति के जनक कहते थे, वो आपको स्पष्ट करना है, ठीक है। उसके बाद में आया है स्वराज्य की अवधारणा के बारे में याद करेंगे, स्वराज की अवधारणा पर याद करेंगे, ये मोस्ट important question है। उसके बाद में गांधी जी के अप्रस्था के जो संबंध में विचार है, अप्रस्था थी उनके संबंध में विचार क्या रहे महात्मा गांधी के, तो वो आपको याद करना है। ये क्वेश्चन थे एग्जाम 2022 में आने वाले क्वेश्चन, और आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लेके आएंगे, 85%, और आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है, आप इन क्वेश्चनों को याद कर लेते हैं। तो आपसे कहना चाहूंगा कि आप पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। Thank you, bye bye, take care.